Bhatia. I am the teacher of class nursery. Welcome to the class nursery. Good morning childrens. आज मैं आपको आई लेटर लिखवाने जा रही हूँ। ये भी हमारा स्टैंडिंग एंड स्लीपिंग लाइन के बेस पे होता है और इस तरह से इसमें भी आपको थ्री ऊपर आई बनानी है और उसके बाद नीचे इस तरह की डॉट्स देनी है। इस डॉट्स की हेल्प से बच्चों को बहुत इजी हो जाएगा लाइन बनाना। तो इस तरह से आप उनको स्टार्ट कराइए, पहले स्टैंडिंग लाइन, फिर उनको sleeping line, standing line, sleeping line, standing line, sleeping line. और डॉट की हेल्प से तो बच्चे बहुत ही इजी और जल्दी बना लेते हैं, तो उनको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आती है। अब तक बच्चों ने काफ़ी लेटर सीख लिए हैं, तो इसलिए उनको अब बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट ये बनाना बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं होगा, बहुत ही इजी होगा। तो इस तरह से उनको लेटर की भी आपको बोल बोल के सिखाना है आई। तो इस तरह से I for ink pot, तो उनको बताना है I, I for ink pot. तो आपको बोलते जाना है, जिससे बच्चे आई की भी पहचान कर लेंगे और उनको आई का, आई मीन्स आइसक्रीम। तो इस तरह से आइसक्रीम भी होता है, उनको ये भी दो तीन आपको हेल्प, दो तीन आपको बताने हैं कि I for ice cream होता है, I for ink pot होता है। तो जो भी आपके डेली यूज़ में जैसे आइसक्रीम बच्चे खाते हैं, तो इस तरह से अगर आप उनको I for ice cream भी बोलते हैं तो बच्चों को बहुत इजी लर्न हो जाएगा। तो इस तरह से आपको थ्री डॉट्स इस तरह से जैसे मैंने डॉट बनाए हैं, डॉट की हेल्प से उसको आई सिखाना है। एक one page C W and one page S W. Thank you.